अपनी न्याय यात्रा के चलते राहुल गांधी गुजरात पहुंचते हैं, यानी कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के राजनीतिक गढ़ में पहुंचते हैं और वहां पर वो सीधे हमला बोलते हैं देश के गृह मंत्री अमित शाह पर। वो युवाओं के साथ संवाद करते हैं, युवाओं से पूछते हैं कि jay shah क्रिकेट में उनका कोई हुनर नहीं था, कोई महारत नहीं थी, मगर उन्हें बीसीसीआई का सबसे महत्वपूर्ण व्यक्ति बना दिया गया। आप जो इस देश के युवा हैं, उन्हें क्या मिला? सुनिए राहुल गांधी किस तरह से प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी और उनके जरिए अमित शाह को कटघरे में रखते हैं, jay shah पर सीधा हमला बोलते हुए, वो भी गुजरात में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी और अमित शाह के गढ़ से। सुनिए वो क्या कह रहे हैं।
मैं क्रिकेट खेलता हूं, हर रोज प्रैक्टिस कर रहा हूं और उधर jay shah बैठे हुए हैं, उसको आपने क्रिकेट का चेयरमैन बना दिया। अब अगर आप रियलिस्टिकली देखोगे तो हो क्या रहा है, जो पैसा क्रिकेट वालों को जाना चाहिए वो पैसा jay shah को जा रहा है और हर फील्ड में हो रहा है। If you want to understand the crux of how I think about it, I think India and its government should support the people who have skill and that skill should be respected.
दोस्तों, आपको याद होगा राहुल गांधी ने एक बार कहा था कि हमारे यहां जो मेक इन इंडिया होता है या मेक इन इंडिया की बात प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी करते हैं, वो सब कुछ छलावा है। और उन्होंने इस बात की मिसाल दी थी कि हमारे यहां जो तमाम मोबाइल फोन्स हैं उनके तमाम पुर्जे जो हैं वो चाइना में बनते हैं और यहां आकर उन्हें असेंबल किया जाता है। इस मुद्दे को लेकर राहुल गांधी को प्रधानमंत्री ने मूर्खों का सरदार बताया था, जबकि आप जानते हैं राहुल गांधी जो कह रहे हैं तथ्यात्मक रूप से कुछ गलत नहीं है। सही मायने में मेक इन इंडिया तब होगा जब मोबाइल का पुर्जा पुर्जा भारत में बने। अगर यहीं पर असेंबल करना है तो तमाम युवाओं को उसका रोजगार नहीं मिल रहा है। राहुल गांधी मुद्दा यह उठा रहे हैं कि देखिए, अगर मोबाइल के तमाम पुर्जों को हम भारत में ही बनाएंगे और फिर उसे यहीं असेंबल करेंगे तो सही मायने में मेक इन इंडिया सार्थक होगा और फिर इसी मोबाइल को हमें चाइना को बेचना चाहिए। कुछ गलत नहीं कहा राहुल गांधी ने। राहुल गांधी ने आज पुरजोर तरीके से इस मुद्दे को दोबारा उठाया। सुनिए वो क्या कह रहे हैं।
आप यंग लोग हो, आपको, आपको समझ आ रहा है क्या हो रहा है इसमें?
सर जैसे ये अपने टी शर्ट या कुछ भी आता है, फ़ोन होता है, वो मेड इन चाइना या बाहर से आता है।
वेरी गुड। तो प्रोडक्शन कहाँ हो रही है?
बाहर से सब चाइना से
चाइना में। तो जॉब कहाँ जा रही है?
बाहर जा रही है।
ठीक है, उसको बेच कौन रहा है?
जो उद्योगपति और वो उनके।
तो क्या हो रहा है, चाइना का माल हिंदुस्तान में बेचा जा रहा है, चाहे वो सेलफोन हो, इसके सारे के सारे कंपोनेंट्स चाइना से आएंगे, यहां पे असेंबल कर देंगे और फिर कहेंगे made in India. Not made, it is not made in India, it is assembled in India.
असेंबली में और मेक इन इंडिया में बहुत फर्क है। मेक इन इंडिया मतलब ये पूरा का पूरा जो इसका स्ट्रक्चर है ये यहां बना है, लाखों युवाओं को रोजगार मिल रहा है। असेंबल्ड इन इंडिया मींस इसके सब पार्ट चाइना में बन रहे हैं और वहां पे मतलब 10, 15, 20 लोगों को जॉब मिल रहा है और यहाँ पे एक बंदे को जॉब देना है, वो जोड़ रहा है। और हमारे उद्योगपति क्या कर रहे हैं, चाइनीज प्रोडक्ट को यहां बेच रहे हैं, फायदा चाइना के बंदे को हो रहा है और हमारे बड़े उद्योगपति को हो रहा है।
अब मैं आपको याद दिलाना चाहूंगा कि प्रधानमंत्री ने किस तरह से चुनावी गरिमा का उल्लंघन करते हुए राहुल गांधी को मूर्खों का सरदार कहा था। दोनों बयान सुनिए और अब आप ये खुद फैसला कीजिए कि प्रधानमंत्री सही कह रहे हैं या राहुल गांधी। सुनिए प्रधानमंत्री ने किस तरह से उन्हें मूर्खों का सरदार कहा था।
मैंने सुना कल एक महाज्ञानी congress के कह रहे थे कि भारत के पास, यहां के सब लोगों के पास made in in China mobile phone होता है। एक महाज्ञानी congress के कह रहे थे कि आप सबके पास made in China mobile phone होता है। अरे मूर्खों के सरदार, किस दुनिया में रहते हैं ये लोग?
दोस्तों, चाहे राहुल गांधी हो या तेजस्वी यादव, दोनों की लगातार कोशिश है कि देश के युवा को संबोधित किया जाए, क्योंकि देश के युवा के सामने जो सबसे बड़ी चुनौती है वो है बेरोजगारी की। और जब ये बेरोजगारी बढ़ती है तो बेरोजगार युवा का जो दिमाग है उसे राजनीतिक तौर पर इस्तेमाल किया जाता है। इस खाली दिमाग में नफरत भरी जाती है सोशल मीडिया के जरिए, प्रचार तंत्र के जरिए। इसीलिए बार बार राहुल गांधी और तेजस्वी यादव नौकरी की बात कर रहे हैं। इसे महज बेरोजगारी या नौकरी से मत जोड़िए, क्योंकि भारतीय जनता पार्टी की राजनीति को यह भाता है, यह सूट करता है कि युवा जो है वो खाली रहे, क्योंकि जब युवा खाली रहता है तभी आप उसके अंदर तमाम चीजें भर सकते हैं, चाहे नफरत की राजनीति हो, चाहे विभाजन करने वाली सोच। और यही वजह है कि राहुल गांधी लगातार अपने न्याय गारंटी की बात कर रहे हैं, पांच न्याय गारंटी की बात कर रहे हैं, जिसकी घोषणा उन्होंने कुछ दिन पहले की थी। मैं आपको बतला दूं दोस्तों, वो क्या घोषणाएं हैं, वो पांच घोषणाएं क्या हैं, एक एक करके आपके स्क्रीन पर। पहली घोषणा, भर्ती का भरोसा, 30 लाख सरकारी पदों पर तत्काल स्थायी नियुक्ति की गारंटी। दूसरा, पहली नौकरी पक्की, हर ग्रेजुएट और डिप्लोमाधारी को 1 लाख रुपए प्रति वर्ष स्टाइपेंड के अप्रेंटिसशिप की गारंटी, यानी कि आप जब ग्रेजुएशन पूरा करते हैं तो आपको किसी सरकारी दफ्तर में 1 साल के लिए लगाया जाएगा, एक किस्म की इंटर्नशिप या अप्रेंटिसशिप के जरिए, और उसके लिए आपको 1 लाख रुपए मिलेगा।
तीसरा भरोसा, पेपर लीक से मुक्ति। पेपर लीक रोकने के लिए नया कानून बनाकर विश्वसनीय ढंग से परीक्षा के आयोजन की गारंटी। इसका अर्थ क्या हुआ? इससे पहले जो परीक्षाएं होती थी या जो पेपर की जानकारी होती थी वो निजी एजेंसीज के पास होती थी और यही वजह है कि वो लीक भी हुआ करते थे। राहुल गांधी ये कह रहे हैं कि आगे से जो भी परीक्षाएं होंगी उसकी जिम्मेदारी सरकारी एजेंसी को दी जाएगी ताकि लीक की गुंजाइश कम रहे और उसके बाद अगर लीक हो जाए तो उनकी जवाबदेही तय की जाएगी। इसके बाद जो चौथी बात या चौथा भरोसा अपनी न्याय गारंटी के जरिए राहुल कहते हैं वो आपकी स्क्रीन पर, गिग इकोनॉमी में सामाजिक सुरक्षा, गिग इकोनॉमी के वर्कफोर्स के लिए काम की बेहतर परिस्थितियां, पेंशन और सामाजिक सुरक्षा की गारंटी। इसका अर्थ क्या हुआ? जो लोग जोमैटो के जरिए आपके घर में खाना डिलीवर करते हैं या जो लोग गाड़ियां चलाते हैं, चाहे वो ओला के जरिए हो, उबर के जरिए हो, उन्हें सही मायने में आर्थिक सुरक्षा देना। क्योंकि होता क्या है दोस्तों, जब तक आप काम कर रहे हैं तब तक कर रहे हैं, मगर जैसे ही कंपनी ने आपको बाहर निकाला आप सड़क पर आ जाते हैं। राहुल गांधी अपनी पांच न्याय गारंटी के जरिए इन्हें सुरक्षा देने की बात कर रहे हैं। और पांचवी न्याय गारंटी आपके स्क्रीन पर, राहुल गांधी कहते हैं युवा रोशनी, पांच हजार करोड़ के राष्ट्रीय कोष से जिला स्तर पर युवाओं को स्टार्टअप फंड देकर उन्हें उद्यमी बनाने की गारंटी। पांच हजार करोड़ रुपए ताकि युवा अगर अपना कोई काम करना चाहे तो उन्हें हम गारंटी दे सकें। राहुल गांधी अपने पांच न्याय गारंटी के जरिए मुकाम हासिल करना चाहते हैं, मगर आपको एक बात पर गौर करना पड़ेगा। राहुल गांधी ये पांच न्याय गारंटी की बात तो कर रहे हैं, मगर क्या इसका असर देश की जनता पर पड़ने वाला है? क्योंकि आप ये नहीं भूल सकते कि उनका मुकाबला किससे है। उनका मुकाबला एक ऐसी सरकार से है जिस सरकार के स्टेट बैंक ऑफ इंडिया को सुप्रीम कोर्ट लताड़ लगाती है झूठ बोलने के लिए। सीक्रेट इलेक्टोरल बॉन्ड्स के जरिए जो पैसा आता है उसमें से अधिकतर पैसा भाजपा की जेब में जाता है। इन तमाम मुद्दों पर मीडिया सरकार से सवाल नहीं करता, उल्टा उसे मास्टर स्ट्रोक बताता है। राहुल गांधी का मुकाबला ऐसी पॉलिटिकल ताकत के साथ है। राहुल गांधी का मुकाबला ऐसी पॉलिटिकल ताकत के साथ है जो चुनावों से महज दो हफ्ते पहले सीएए को लेकर नियमों की घोषणा कर देती है, उसे लागू करने की घोषणा कर देती है। इनके पास चार साल का वक्त था, खामोश रहे, मगर जैसे ही चुनाव आ रहा है सीएए को लेकर घोषणा कर दी जाती है ताकि समाज में एक बार फिर अराजकता हो। हालांकि एक बात मैं बार बार जो कहता रहा हूं, सीएए से, इकलौते सीएए से किसी मुसलमान की नागरिकता को कोई खतरा नहीं है। मगर भारतीय जनता पार्टी चाहती है कि इस तरह की अनिश्चितता बनी रहे ताकि समाज में उथल पुथल होते रहे, अराजकता मची रहे, क्योंकि इसी के जरिए ध्रुवीकरण होगा, पोलराइजेशन होगा, बंटवारा होगा, जिससे भाजपा को फायदा होगा। राहुल का मुकाबला ऐसी पॉलिटिकल फोर्स के साथ है। तो क्या राहुल गांधी की पांच न्याय गारंटी कामयाब होंगी? क्योंकि भारतीय जनता पार्टी वो ताकत है दोस्तों जिसने प्रधानमंत्री के दर्जे को श्री राम के दर्जे से ऊपर रख दिया है। आप सब जानते हैं जब राम मंदिर की प्राण प्रतिष्ठा हुई तो राम का गुणगान कम हो रहा था, गुणगान किसका हो रहा था आप भी जानते हैं। नई संसद का उद्घाटन होता है तो गुणगान किसका होता है? नई संसद का नहीं होता है। राष्ट्रपति महोदया को बुलाया ही नहीं जाता है, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के नारे लगाए जाते हैं, मानो किसी राजा का दरबार हो। उनके अपने संसदीय कार्य मंत्री प्रहलाद जोशी क्या कहते हैं कि संगोल युग में महाराजा संगोल के सामने शीश झुका रहे हैं। देश के प्रधानमंत्री को महाराजा बताया जाता है। राहुल गांधी की न्याय गारंटी का मुकाबला इसी सोच के साथ है। आपको क्या लगता है दोस्तों, ऐसे में क्या राहुल गांधी मुकाबला कर पाएंगे या यह मुकाबला ही बेमानी है? क्योंकि जब मुकाबला बराबरी का ना हो तो मुकाबले का क्या फायदा? राहुल गांधी का मुकाबला अनंत कुमार हेगड़े की सोच से भी है। भाजपा के नेता और सांसद जो ये कह रहे हैं कि हमें 400 सीटें दे दीजिए, राज्यसभा में बहुमत दे दीजिए, हम संविधान को बदल देंगे, जो कि हिंदू विरोधी है। वो संविधान जो कि बाबा साहब अंबेडकर की सोच का रिफ्लेक्शन है, उसका अक्स है, उसे बदलने की बात कर रहे हैं। संविधान को बदलना, वो संविधान जो गारंटी देता है सबको न्याय की। न्याय ना मिल रहा हो एक अलग बात है, मगर उसे हिंदू विरोधी बताना वो अपने आप में शर्मनाक है। राहुल गांधी का मुकाबला इस सोच के साथ है। तो ऐसे में आपको क्या लगता है, क्या इस सोच का मुकाबला राहुल गांधी कर पाएंगे? क्योंकि एक तरफ राहुल गांधी और तेजस्वी मुद्दे पर बने हुए हैं, मुद्दों की बात कर रहे हैं जो भड़काऊ नहीं है, मगर दूसरी तरफ भारतीय जनता पार्टी के पास भड़काऊ मुद्दे हैं, धर्म से जुड़े संवेदनशील मुद्दे हैं, जिसके अंतर्गत वो झूठे राष्ट्रवाद का सहारा लेकर विपक्ष को देशद्रोही बताता है, जिसके अंतर्गत वो धर्म का सहारा लेकर विपक्ष को हिंदू विरोधी बताता है, और सबसे शॉकिंग, झूठे राष्ट्रवाद, झूठे धर्म का सहारा लेकर झूठा प्रचार करता है। जी हां, भाजपा का बदनाम प्रचार तंत्र।
क्या राहुल गांधी इस बदनाम और झूठे प्रचार तंत्र का मुकाबला कर पाएंगे? दिक्कत यह है दोस्तों। अभिसार शर्मा को दीजिए इजाजत, नमस्कार। स्वतंत्र और आजाद पत्रकारिता का समर्थन कीजिए, सच में मेरा साथी बनिए। बहुत आसान है दोस्तों, इस ज्वाइन बटन को दबाइए और आपके सामने आएंगे ये तीन विकल्प, इनमें से एक चुनिए और सच के इस सफर में मेरा साथी बनिए।